नमस्कार, DV News की खास खबरों में आपका स्वागत है। आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका गुरुवार को हाईकोर्ट ने खारिज कर दी। दरअसल Money Laundering Case में जेल में बंद जैन ने जमानत के लिए हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। कोर्ट ने 22 मार्च को सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। वहीं सुनवाई के दौरान ED ने कोर्ट में जमानत का विरोध किया, कहा कि अगर उन्हें बेल दी जाती है तो इससे जांच पर असर पड़ सकता है। कोर्ट ने बेल पिटीशन खारिज करते हुए कहा कि सत्येंद्र जैन एक प्रभावशाली व्यक्ति हैं और यह नहीं कहा जा सकता है कि उन्होंने धन शोषण निवारण अधिनियम के तहत जमानत के लिए दोहरी शर्तों को पूरा किया है। वहीं आपको बताते चले कि जैन को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में पिछले साल 30 मई को गिरफ्तार किया गया था। तब से वे जेल में बंद थे। उन पर आरोप है कि उन्होंने शेल कंपनियां बनाई और उसके जरिए 16 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम ट्रांसफर की। वहीं उनकी पत्नी और अन्य लोग भी इस मामले में आरोपी ठहराए गए हैं। और भी खास खबरों के लिए बने रहें DV News के साथ।